Hello everyone, I am Ramesh Nishad and welcome you all on behalf of Abhipsa Abhipsa team. जैसा कि आप जानते हैं कि हम एक मिशन चला रहे हैं जिसका नाम है मिशन 2023, जिसमें ढेर सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर्स आपको वीडियो के माध्यम से प्रोवाइड किए जा रहे हैं ताकि आपके ज़्यादा से ज़्यादा नंबर आए। तो लगातार आप हमारे साथ बने रहिए। और लास्ट वीडियो लेक्चर में हमने क्या देखा था? लास्ट वीडियो लेक्चर में हमने देखा था इंक्लूजन के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर्स। आज हम स्टार्ट करने वाले हैं यूनिट 4 के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर्स Adolescence से। तो ये जो क्वेश्चन आंसर्स है ये है प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन आंसर्स और हमारा जो फर्स्ट क्वेश्चन है वो ये है, what was the mood of the headmaster when he entered the class. जब हेडमास्टर क्लास में एंटर करते हैं तब उनकी क्या अवस्था थी, उनका मूड कैसा था। तो हेडमास्टर जो है वो काफ़ी गुस्से में रहते हैं, उनके चेहरे पे काफ़ी गुस्सा होता है और उनके आंखों में एक अशुभ टाइप का भाव रहता है। क्यों रहता है? क्योंकि ये जो बच्चे रहते हैं ना, ये बच्चे काफ़ी शरारती होते हैं और आजकल के बच्चे काफ़ी शरारती होते ही हैं। तो इनके द्वारा कुछ ऐसा किया जाता है, कुछ ऐसा काम किया जाता है, अनुशासन का उल्लंघन किया जाता है, जिसकी वजह से हेडमास्टर काफ़ी गुस्से में रहते हैं और उनके आंखों में एक अशुभ भाव रहता है। तो आंसर हो जाएगा the headmaster was slightly flushed and had a hard ominous look when he entered the class. तो ये हमारा आंसर है। Now let's see the next question. Our next question is, how did Swaminathan react to the questions put by the headmaster? Headmaster के द्वारा किए गए क्वेश्चंस पे स्वामीनाथन नाम का जो लड़का है वो कैसा रिएक्ट करता है? तो शुरू में तो वो कुछ भी नहीं बोलता है, एकदम चुपचाप रहता है और बार-बार जब क्वेश्चन किया जाता है तब वो जो है क्या करता है, वो सिर्फ ये कहता है कि मैं स्कूल नहीं आ सका, वो भी अटकते हुए कहता है और वो अपने हेडमास्टर को घूर करके देखता रहता है। तो इसका जो आंसर होगा इस तरह से होगा, Swaminathan told that he could not come to school and kept staring to the headmaster. तो ये हमारा आंसर हो जाएगा। Now let's see the next question. Our next question is, why was the peon called, what did he tell about Swaminathan? तो जो पियोन है यानी जो चपरासी है, चपरासी को क्यों बुलाया गया और उन्होंने स्वामीनाथन के बारे में क्या बताया? तो चपरासी को क्यों बुलाया गया? चपरासी को इसलिए बुलाया गया ताकि वो बता सके, स्वामीनाथन नाम के लड़के को पहचान सके और उसके बारे में बता सके कि उसने पिछले दिन क्या किया हुआ था, तो इसीलिए उसे बुलाया गया था। ठीक है, तो उसने क्या किया हुआ था, उसने खिड़की का जो कांच होता है, विंडो पेन होता है, उसको उसने तोड़ा हुआ था और इसीलिए उसके पहचान के लिए उसको बुलाया जाता है। तो आंसर हो जाएगा the headmaster wanted to know about Swaminathan so he called the peon who could tell about him. He told that he had seen Swaminathan breaking the window pane. और चपरासी ने देखा हुआ था कि स्वामीनाथन नाम का जो लड़का है उसने विंडो पेन को तोड़ा हुआ था, खिड़की के कांच को तोड़ा हुआ था। Now let's see the next question. People call the speaker by two names, what are they? लोग स्पीकर को दो नामों से जानते हैं और वो जो दो नाम है वो कौन-कौन से हैं? तो जो दो नाम है वो है hey you and what's your name, यानी अरे तुम और तुम्हारा क्या नाम है। इन दो नामों से स्पीकर को जाना जाता है। तो आंसर हो जाएगा people called him by this two names, hey you and what is your name, या फिर व्हाट्स योर नेम, अरे तुम और तुम्हारा क्या नाम है। Now let's see the next question. और next question is what is the poet's demand. कवि की क्या मांग है, उनकी डिमांड क्या है? तो कवि ये चाहते हैं कि उन्हें कभी भी इग्नोर ना किया जाए, उनके साथ एक ह्यूमन बीइंग की तरह, एक मानव की तरह ट्रीट किया जाए, उन्हें कभी, अ, उन्हें अलग ना किया जाए। तो यही जो है वो डिमांड करते हैं। दूसरी चीज़ ये है कि वो ये तो मांग करते हैं, इसके अलावा वो कहते हैं कि उन्हें तालियों के द्वारा उन्हें, उन्होंने कितनी तालियां कमाई है या फिर उन्होंने कितने प्राइज़ कमाए हैं, इनके द्वारा उन्हें कभी जज न किया जाए। उन्हें किस तरह से जज किया जाए, उन्हें एक नए मेज़र के साथ, एक नए माप के साथ उन्हें मापा जाए। तो ये वो डिमांड करते हैं, ये मांग करते हैं। तो आंसर हो जाएगा the poet demands that he should not be ignored and should be treated as a, as a friendly being, human being. He also requests the people to जज him not by prides and claps, or rather a new measure of compassion and care. So इस तरह से वो जो है मांग करते हैं। Now let's see the next question. Our next question is which famous actors did visit the narrator's father in Daddy's Enduring Script and what did one of them call daddy? Call daddy. तो यहाँ पे पूछा जा रहा है कि डैडीज एंड्यूरिंग स्क्रिप्ट इस लेसन में जो दो कवि, दो जो एक्टर्स हैं, कॉमेडियंस हैं, वो कौन-कौन थे और वो अक्सर उनके यहाँ आया करते थे और जब वो आते थे तो उनके डैडी को वो क्या कहते थे, क्या कह करके पुकारते थे। तो इसका जो आंसर होगा वो ये होगा कि डैडीज एंड्यूरिंग स्क्रिप्ट में जो कवित्री है, पोएटेस है, उनके जो फादर है, उनके फादर के दो फ्रेंड थे और दोनों कॉमेडियन थे, दोनों ही एक्टर थे, कॉमेडियन एक्टर थे। तो वो उनके जो नाम है वो है जेमिनी गणेशन एंड नागेश। जेमिनी गणेशन और नागेश ये दो एक्टर्स हैं, इनका नाम आपको याद रखना है। और इन दोनों में से जो जेमिनी गणेशन है वो इनके फादर को, डैडी को, यानी कि यानी कि जो डैडी है उनको क्या कह कर पुकारते थे, एक वर्ड से वो पुकारते थे जिनका नाम है, जो है माँ पिल्लई। माँ पिल्लई एक तरह से एक तमिल भाषा का वर्ड है जिसका मतलब होता है ब्राइड ग्रूम, इट मीन्स दूल्हा। तो ये आपको याद रखनी है। तो आंसर हो जाएगा The famous actors Gemini Ganesan and Nagesh the comedian visited the narrator's father in Daddy's Enduring Script. ये स्क्रिप्ट है। And Ganesan called him Mappillai, Tamil for bridegroom. तो ये माँ पिल्ले जो है ये तमिल भाषा का वर्ड है और इसी शब्द से वो चिढ़ाते थे उनके फादर को माँ पिल्ले करके। तो इस तरह से आज हमने कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर्स बहुत ही अच्छे तरीके से कंप्लीट कर लिए हैं। आई होप कि आप काफ़ी अच्छे से, बहुत अच्छे तरीके से आप क्वेश्चन आंसर्स को समझ रहे हैं, ताकि आप रटे नहीं बल्कि आंसर्स को आप समझ करके चलें, ताकि यदि आप समझ करके चलेंगे आपको पूरी चीज़ें याद रहेंगी, पता रहेंगी, तब आप अच्छे से लिख पाएंगे। और आपको ज़्यादा से ज़्यादा नंबर दिलाने के लिए हमारी पूरी टीम लगातार आपके लिए अलग-अलग सब्जेक्ट्स के वीडियोस लगातार प्रोवाइड करते जा रहे हैं। तो आप हमारे साथ बने रहिए, हमारे वीडियोस को लाइक करिए, दोस्तों के साथ शेयर करिए। आप चाहते हैं ना कि आपके फ्रेंड भी ज़्यादा से ज़्यादा नंबर लेकर के आए, तो आप अपने दोस्तों को भी शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए। मैं मिलूंगा एक इंटरेस्टिंग लेसन के साथ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।